नमस्कार दोस्तों, बेस्ट एग्ज़ाम स्टडी चैनल पर मैं बीरम सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आपकी परीक्षा में तीन चार दिन बचे हैं, इसलिए ऑनलाइन परीक्षा के चक्कर में भी ना पड़े। मैं भी इस वीडियो में आपको केवल प्रश्न और सही उत्तर बताऊंगा, क्योंकि ऑनलाइन परीक्षा से फ़ायदा कुछ नहीं होने वाला है। अभी तैयारी का स्तर परखने के लिए आपको समय नहीं है, जितना ज़्यादा हो सके पढ़ाई करें। देखिए, पाठ्यक्रम के निर्धारण में किसकी भूमिका होती है? तो शिक्षा आयोग एवं समितियां, विद्यालय और शिक्षक, सभी की भूमिका पाठ्यक्रम के निर्धारण में होती है। शिक्षा द्वारा निम्नलिखित में से क्या संभव नहीं है? आधुनिकीकरण भी संभव है, राष्ट्रीय एकता करना भी संभव है और सामाजिक मूल्यों का विकास भी शिक्षा के द्वारा ही संभव है। पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए? तो पाठ्यक्रम न तो परीक्षा केंद्रित होना चाहिए, न विद्यालय केंद्रित होना चाहिए, न शिक्षक केंद्रित होना चाहिए, बल्कि छात्र केंद्रित होना चाहिए, क्योंकि पाठ्यक्रम का उद्देश्य होता है छात्र का विकास करना। पाठ्यक्रम विकास की प्रक्रिया कब आरंभ होती है? तो यह प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। पाठ्यक्रम विकास में सर्वाधिक महत्व किसको दिया जाना चाहिए? व्यक्तिगत विभिन्नता को सर्वाधिक महत्व दिया जाना चाहिए। पाठ्यक्रम विकास को प्रभावित करने वाला घटक कौन सा है? परीक्षा प्रणाली, समाज एवं परिवेश, अध्ययन समिति, ये सभी पाठ्यक्रम के विकास को प्रभावित करते हैं। किस दार्शनिक आधार पर निर्मित पाठ्यक्रम अनुभव केंद्रित होता है? तो प्रयोजनवाद पर आधारित पाठ्यक्रम, निर्मित पाठ्यक्रम अनुभव केंद्रित होता है। पाठ्यक्रम विकास का आयाम क्या है? अनुभव, अनुदेशन और पाठ्यवस्तु, ये सभी पाठ्यक्रम विकास के आयाम हैं। पाठ्यक्रम के उद्देश्यों की पूर्ति में निम्नलिखित में से कौन सा सहायक नहीं हो सकता है? खेल का मैदान, विद्यालय भवन और शिक्षक का व्यवहार, यह सभी सहायक हो सकते हैं, लेकिन विद्यालय सहायक नहीं हो सकता। करके सीखना किस अवस्था के लिए उपयुक्त है? शैशव अवस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, सभी अवस्थाओं के लिए करके सीखना उपयुक्त है। बुद्धि ज्ञान अर्जन करने की क्षमता है, यह कथन किसका है? वुड्रो विल्सन का।
शिक्षा को मनुष्य और संपूर्ण समाज का निर्माण करना चाहिए, यह कथन किसका है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का। सामंजस्य में विश्वास करने वाला सिद्धांत है अस्तित्ववाद का सिद्धांत। रचनात्मकता के विकास में क्या चीज़ सहायक नहीं है? तो खेल, हास्य क्रियाएँ और निर्माण संबंधी क्रियाएँ, इन सभी से प्रोडक्टिविटी बढ़ती है, लेकिन भाषण से नहीं। मानसिक रूप से स्वस्थ व्यक्ति की क्या विशेषता है? उसे सहनशील होना चाहिए, सामंजस्य स्थापित कर सकने वाला होना चाहिए और साथ ही साथ निर्णय क्षमता वाला भी होना चाहिए। व्यक्ति अपना संतुलन स्थापित कर सकता है विश्लेषण व निर्णय के द्वारा। बहरे बच्चों को पढ़ाने की एक विधि है आत्मीकरण। तनाव कम करने की अप्रत्यक्ष विधि है दिवा स्वप्न। मानसिक स्वास्थ्य और अधिगम से सफलता का बहुत घनिष्ठ संबंध है, यह कथन है फेंडसन का। तनाव कम करने की प्रत्यक्ष विधि कौन सी नहीं है? समस्या समाधान, विकल्पों की खोज या व्याख्यावान निर्णय। तो मौन वाचन प्रत्यक्ष विधि नहीं है, बाकी ये सभी प्रत्यक्ष विधियां हैं। दोस्तों, हो सकता है आपको लग रहा हो कि मैं बहुत ही जल्दी कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों मेरा जो प्रयास है वह है आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देना और आपका रिवीजन करवाना। इस कारण से मैं जल्दी कर रहा हूँ। यदि आपके कोई सुझाव हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे लाइक ज़रूर करें और आपके दोस्तों को भी शेयर कर दें। अंधे बालक किससे पढ़ सकते हैं? तो ब्रेल लिपि के माध्यम से पढ़ सकते हैं। A survey of the education of gifted children इस पुस्तक के लेखक है हेविंग हस्ट। अरस्तु ने शिक्षा को किस प्रकार परिभाषित किया है? तो अरस्तु ने कहा है, स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निर्माण करना ही शिक्षा है। स्वामी विवेकानंद का कथन है, मनुष्य में अंतर्निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। शिक्षा एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा एक बालक अपनी शक्तियों का विकास करता है। शिक्षा की यह परिभाषा किसने दी है? फ्राबेल ने। यह थे दोस्तों टॉप 25 क्वेश्चंस शिक्षा शास्त्र से। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो मैं शेष 25 प्रश्न भी आपके लिए अपलोड कर दूंगा। आप कमेंट करके और लाइक करके अपनी प्रक्रिया प्रतिक्रिया ज़रूर दें।
यदि आपको यह चैनल अच्छा लगता हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपके काम की चीज़ें जैसे कि लाइव टेस्ट, करंट अफेयर्स के वीडियो इस चैनल पर मैं अपलोड करता रहता हूँ, तो आप उनको देख सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दी हुई है। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। हंसते रहिए, तनाव रहित रहकर तैयारी करिए। इसी के साथ इसी इस वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।